See what you can see is, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपके सामने एक कोन है। कौन है? कोन है, जिसमें बड़े वाले कोन का सेमी वर्टिकल एंगल अल्फा है और छोटे वाले कोन का सेमी वर्टिकल एंगल बीटा है। तो इस सवाल में आप क्या करोगे, ये जो कोन है ना, ये कोन के अंदर एक कोन है, तो ये घूमता हुआ इसकी इनर वॉल पे कांटेक्ट मेंटेन करते हुए चलेगा, है ना। डिलीशियस क्वेश्चन। सबसे पहले तो आप एक काम करिए कि इस नीचे वाले व्हाइट कलर के कोन को हटा दो नीचे से, और फिर ये जो कोन आपके सामने है इसको आप घुमाइए ऐसे, जैसे कि ये इस वर्टिकल एक्सिस के अबाउट कैसे घूम रहा है, ओमेगा नॉट से, है ना, ये इसके अबाउट घूम रहा है ओमेगा नॉट से।
हाँ।
तो अगर नीचे का ये कोन हटा दूँ मैं, है ना, नीचे का ये कोन हटा दूँ तो ये ओमेगा नॉट से घूम रहा है परफेक्टली। ये है इसकी इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन, एक हिंज्ड ऑब्जेक्ट की तरह घूम रहा है। और अभी अगर ये इनर वॉल के साथ कांटेक्ट मेंटेन करता है तो आपको ये देखना है कि ये ऐसे घूमता हुआ जाएगा ओमेगा डैश से, तो ये बिना स्लिपिंग करता हुआ जाएगा, ऐसे घूमता हुआ ऐसे। अब मैं देखो अपना पूरा हाथ एक हाथ से ज्यादा नहीं रोटेट कर सकता हूँ, लेकिन I am helping you out कि ये मतलब ऐसे घूमता हुआ चलेगा, ऐसे, ठीक है, ऐसे घूमता हुआ अंदर चलेगा। तो इन ओमेगा और ओमेगा डैश में या ओमेगा नॉट और ओमेगा डैश में रिश्ता चाहिए। तो so it's it's a simple conical structure जिसके अंदर एक कोनिकल स्ट्रक्चर रोटेट कर रहा है without slipping. We need to find the relation between omega naught and omega dash. It is very very similar to the question जो कि जेई में कुछ सालों पहले आया था, अभी मैंने डिस्कस भी किया था इसके पहले। तो हमें इसको कैसे अप्रोच करना चाहिए? अगेन यहां पर कॉन्टैक्ट एरिया बहुत ज्यादा है, मतलब this entire पूरा पूरा का लेंथ जो है ना, ये पूरी टेढ़ी लेंथ जो है वो इसके अड़ी हुई है। इस बात पे आपको मुझे नहीं लगता कोई शक होना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना, ये तो पूरे अड़ा हुआ है नीचे बिल्कुल। अभी देखिए, मैं इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा, इस पार्ट को थोड़ा जूम करके बनाना चाहता हूं। ये बगल में चित्र तो बना रहेगा, बट I would want के ये जो येलो कलर का कोन है इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके बना रहा हूं ताकि अपनी थोड़ी क्लैरिटी अच्छी आए डिस्कशन में। और उसको व्हाइट ही कलर से बनाएंगे, इसको वर्टिकल कर लो आप आराम से, मस्त वर्टिकल, ये वर्टिकल है एंड यही आपके वर्टिकल कोन की बाउंड्री भी है नीचे, बन जाए तो ठीक, ये बन गई।
बहुत ज्यादा मतलब टेंशन वाला इशू है नहीं अगर आपके फंडे थोड़े से क्लियर हो तो। अच्छा, कई लोग इसको बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल सोल्यूशन प्रोवाइड कर देते हैं, आप यूट्यूब वगैरह पे ढूंढोगे तो बहुत बहुत थ्योरेटिकल, फलानी ओमेगा इधर, नेक्स्ट ओमेगा इधर, जोड़ जाड़ के, लेकिन our approach is always to get to the feel of the question, proper feel करके इसको करेंगे तो ही सही से हो पाएगा। तो जब देखिए इतना सारा कॉन्टैक्ट एरिया है, इतना सारा, ये पूरा का पूरा कॉन्टैक्ट लेंथ है, it is, it is in contact with inner, inner outer cone along a length, तो कोई सा भी पॉइंट ले लो, आपके क्या फर्क पड़ता है, you can take any point, और उस पॉइंट की लोकेशन आपकी कैलकुलेशन में हिंड्रेंस भी नहीं करनी चाहिए। तो अब देखो मैं क्या करने वाला हूं। सबसे पहले मैंने जो पॉइंट सेलेक्ट करना है वो एक रैंडम सा पॉइंट सेलेक्ट करूंगा, पॉइंट ए, ये पॉइंट सेलेक्ट करूंगा मैं, ये वाला, इस पॉइंट की बात करूंगा मैं। और ये पॉइंट जो है ये इसका वेलोसिटी मेरे को जीरो साबित करना है, सिंपल सी बात है। तो what should I do now is I will assume एक लेंथ में ऐसे इधर टेढ़ी खींचता हूं और एक मैं इसकी एक्सिस से खींच के लेके आता हूं ऐसे, ठीक है, ये लेके आया हूं मैं। ये एंगल 90 डिग्री है, इसके लिए मुझे कोई किसी से सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं। लेट मी ऑल्सो कॉल, ये जो, ये जो टेढ़ा डिस्टेंस अंदर से आया है इसको आप एल बोल लो, एल, इसको एल बोल लो। ये एंगल हमें पता है कि ये सेमी एंगल है तो ये बीटा है, ये वाला, ये वाला एंगल आपको पता है बीटा। तो ये जो रेडियस हुई ये कितनी हुई, अगर ये 90 है तो ये एल Tan beta हो गई,
L sine.
L tan beta.
हाँ, एल टैन बीटा, ठीक है, एल टैन बीटा ये हो गई। तो अगर मैं इस ओमेगा डैश की बात करूं तो इस पॉइंट ए की स्पीड बाहर की तरफ होनी चाहिए, क्योंकि ये ऐसे घूम रहा है इस एक्सिस के अबाउट, तो इसकी स्पीड बाहर की तरफ होनी चाहिए। तो एक स्पीड तो मुझे मिल भी गई, that is omega dash L tan beta. एक स्पीड तो आप देखिए मुझे मिल भी गई। तो omega dash L tan beta is the outward speed जो मैं तलाश रहा था और मुझे मिल भी गई। दूसरा कार्यक्रम जो मैं करूंगा, क्योंकि मेरे को तो दो ही काम करने हैं इस क्वेश्चन में, हमें दो ही चीजें इक्वेट करनी है, ठीक है। आप कोशिश करके फोकस करके ढंग से सुनेंगे समझ में आएगा, ठीक है। I talk to you. अभी ऐसा है कि व्हाइट कलर ले लेते हैं ताकि थोड़ा डिस्टिंग्विश अच्छा हो जाए। हमारे सबके मन में इस वीडियो को सुनते वक्त ये बात आनी चाहिए कि हमें इस डिस्टेंस की तलाश है। अब मेरे को कमबख्त कोई ये डिस्टेंस दे दे तो मैं झंडा गाड़ दूंगा, क्योंकि ओमेगा नॉट इंटू ये डिस्टेंस, क्योंकि जो रोटेट कर रहा है ना वो वर्टिकल एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है, तो I would want any, any point speed to be omega into the shortest distance जो है सामने वाला। अब ये डिस्टेंस निकालना हमारे लिए कौन सी बड़ी बात होगी, हम ये डिस्टेंस निकालेंगे, ये वाला फर्स्ट ऑफ ऑल, और ये डिस्टेंस क्योंकि ये बेस एल है तो ये डिस्टेंस इस ट्राइंगल में, जिसको मैं थोड़ा डॉट डॉट कर देता हूं, इस डॉटेड ट्राइंगल में ये डिस्टेंस होगा एल बाय कॉस बीटा।
L by cos beta ये डिस्टेंस हो गया। ऑल्सो ये पूरा एंगल आपका क्या हो रखा है, अल्फा। तो अगेन ये जो बड़ा सा ट्रायंगल बन रहा है, जो मैं यहाँ चित्रण कर देता हूं, ये जिसको अभी जस्ट हमने ये अल्फा लिखा है और ये जो टेढ़ा डिस्टेंस है ये एल बाय कॉस बीटा है। तो ये जो ये डिस्टेंस हो गया, ये हो गया L sine alpha by cos beta. And simply ये डिस्टेंस मुझे मिल गया डॉटेड, और इसके अबाउट क्या रोटेशन चल लिया है, ओमेगा नॉट। तो ओमेगा नॉट इंटू this कबाड़ खाना इज अनदर स्पीड। तो मुझे इसको, ये जो मैंने स्पीड निकाली है, इसको किसके इक्वेट कर दूं मैं, omega naught into L sine alpha by cos beta, and they must be equal. और जैसे इसको आप देखते हो उधर टेन बीटा है, तो उस टेन बीटा की जो बेस है वो काटी जा सकती है। और बड़ी साफ सुथरे तरीके से हमने निकाला ओमेगा नॉट, एल भी कट गया, देखिए that's what we wanted. The answer should be independent of L because every bloody point on the contact must have the same conditions. So omega naught sin alpha should be equal to omega dash sin beta. ठीक है, इसको करने के और भी तरीके होंगे, people might do it using some instantaneous axis of rotation, फंडा वंडा लगाते हैं, बट मेरे को लगता है class 11th के बच्चों के लिए this is the best way to understand this problem, because जो mechanics पढ़ता है फील लेके, वो फील वाला मेथड ही अडॉप्ट करेगा और उस, उसी को वो अप्रिशिएट करेगा, है ना। बहुत ज्यादा बुकिश अपन नहीं जा सकते क्योंकि उससे हमारा कोई बेनिफिट नहीं होता बहुत ज्यादा। That's why I always favour these kinds of methods. एक एंटी ग्रेविटी व्हील है जो मैंने ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को भी क्लास में दिखाया था रिसेंटली, है ना। वो एक बंदा है जो एक्सपेरिमेंट्स करता है काफी, फॉरेन का ही है, इंडिया में तो कौन कर पाएगा।
Walter Lewin.
हाँ, अरे वॉल्टर लुइन नहीं, कोई और है वो, वॉल्टर लुइन वाला नहीं। तो एक जैसे अभी रिसेंटली बात है, क्लास में मैंने एक बात की थी, कोनिकल पेंडुलम है, अगर वो ऐसे वर्टिकल एक्सिस के अबाउट घूमता है कोनिकल पेंडुलम, तो आप पॉइंट ओ के अबाउट अगर एंगुलर मोमेंटम देखते हो तो क्या इसका एंगुलर मोमेंटम इस दिशा में आता है? ये बात अपन ने की थी रिसेंटली, इलेवन ट्वेल्व दोनों में करता हूँ।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
और जब ये ऐसे घूमता हुआ जाता है तो ये घूमता हुआ जब यहाँ पहुंचेगा इस जगह पे ऐसे, तो इसका एंगुलर मोमेंटम उधर होएगा। तो हमें ये समझना है कि दोनों एंगुलर मोमेंटा जो हैं इनके वर्टिकल कंपोनेंट तो in both the conditions are same, but the horizontal component is rotating. और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अगर इसका रोटेट कर रहा है तो शर्तिया बात है कि पॉइंट ओ के अबाउट इस, इस आइटम के ऊपर एक टॉर्क लगना चाहिए। और वो टॉर्क किसका बताया गया आपको? किसका बताया गया? वजन का, Wait.
Ji.
और इसीलिए, इसीलिए ये कोनिकल पेंडुलम जब आप साइड में ले जाते हो और धक्का दे देते हो तो ये ऐसे घूमता रहता है और वजन इसको नीचे नहीं लेके आ पाता, वजन इसको नीचे लेकर नहीं आ पाता। रोटेशनल के फंडामेंटल से डिस्कस करें तो आप इसको न्यूटन्स लॉज के फंडामेंटल से समझाने लग जाओगे मुझे कि सर मैंने समझ लिया है, इसमें तो सेंट्रीफ्यूगल लगता है इसलिए अंदर नहीं आता है। तो वो आपके न्यूटन्स लॉज के फंडामेंटल्स है। मैं रोटेशन के फंडामेंटल्स के बेसिस पे कह रहा हूँ कि रोटेशन के फंडामेंटल कहते हैं कि इस पॉइंट के अबाउट इसके ऊपर वजन का टॉर्क लग रहा है जिससे इसको नीचे आना चाहिए, इसको नीचे पेंडुलम की तरह नीचे आ जाना चाहिए था, लेकिन नहीं आया ये। क्यों? क्योंकि आपने इस एमजी के टॉर्क को किसी और काम पे लगा दिया। समझे बात को? तो ऐसा ही एक दूसरा एग्जाम्पल है जिसको कहते हैं गायरोस्कोपिक प्रिसिशन। गायरोस्कोपिक प्रिसिशन के बारे में बात करेंगे। हमने एक ये पहिया लिया, इस पहिए को जैसे ये डबल डबल बाउंड्री दिखा रहा हूं तो तुम थोड़ा थ्री डी विजुअलाइज कर पाओ, दैट्स, दैट्स द पर्पस। तो अगर मैं इसको इस तरह से ओमेगा देता हूं, मतलब इसका एंगुलर वेलोसिटी इस तरफ है, ये ऐसे घूम रहा है, पीछे से ऊपर जाता है और आगे से नीचे आता है, ऐसे घूम रहा है, ऐसे इस तरह से, है ना। तो ट्राई एंड अंडरस्टैंड, ऐसे घूम रहा है, इस तरह से घूम रहा है, तो शर्तिया बात है कि इसका एंगुलर मोमेंटम इस दिशा में आएगा, and that will be I about the, the, the white line into omega which I have given.
हाँ।
मैंने इसको ओमेगा दे रखा है, ये ऐसे घूम रहा होगा ऐसे। अभी देखिए आप, अगर मैं इस स्ट्रक्चर को हॉरिजॉन्टल पकड़ के रखता हूं ऐसे ही और उसको घूमने देता हूं, तो you must understand one thing कि मैंने इसका टॉर्क बैलेंस कर रखा होगा वजन का, क्योंकि तो नीचे गिर जाएगा, इसका वजन इसको नीचे गिरा देगा, है ना।
Yes sir.
I would really want you to पहले सुन लो आराम से तुम, मैं डाउट्स के लिए बीच में बोलूंगा, ठीक है। तो माइक अपने सारे म्यूट रखें। हाँ, तो मैं कह रहा हूं कि ये जो पहिया है, इस पहिए को अगर आपने पकड़ रखा है ऐसे, तो ये नीचे की तरफ बेंड हो जाएगा, उसको आपने बड़ा जोर लगा के रोक रखा होगा और ये घूम रहा होगा मस्त। इसके बनिस्बत अगर मैं आपको एक चीज अलाउ करूं, you might feel the feel the comfort. कैसे? देखिए, वजन का टॉर्क इस पे नीचे लग रहा है और वजन इसको नीचे गिराना चाहता है, इसका मतलब एमजी का टॉर्क इनवर्ड्स लग रहा है, एमजी का टॉर्क जो है वो इनवर्ड्स लग रहा है। और अगर इसका एंगुलर मोमेंटम इधर है और मैं एमजी का टॉर्क जो कि इनवर्ड लग रहा है, टॉर्क इज ऑलवेज, है ना, एमजी का टॉर्क इनवर्ड, इनवर्ड और एंगुलर मोमेंटम इधर। अगर मैं एमजी के टॉर्क को इस एंगुलर मोमेंटम को रोटेट करने के काम पे लगा दूं तो शायद मेरा कंफर्ट आ जाएगा। I will not have to cancel, मुझे जरूरत ही नहीं पड़ेगी ना उसको कैंसिल करने की, क्योंकि वो तो काम पे आ गया। आपको किसी बंदे को घर से निकालना कब पड़ता है? जब वो आपके लिए यूजलेस होता है। लेकिन अगर आप उसका काम कोई ना कोई यूटिलिटी निकाल लो तो then that person is not useless anymore. तो मैं क्या करने वाला हूं कि मैं इस एंगुलर मोमेंटम को अंदर की तरफ रोटेट करने की स्टाइल पैटर्न इसको अलाउ करूंगा, क्योंकि इधर एंगुलर मोमेंटम है और अंदर की तरफ ही टॉर्क लग रहा है। तो if I allow it to go inwards with some omega dash, ठीक है, इसका मास आप एम ले लो, इसकी रेडियस आप आर ले लो, ये लेंथ लेट से आप एल ले लो। तो अगर मैं इसको अंदर की तरफ ओमेगा डैश अलाउ कर देता हूं तो ये एंगुलर मोमेंटम अंदर की तरफ अगर लगने वाले टॉर्क को अलाउ करता है खुद को मॉडिफाई करने के लिए। तो if you remember कि एक दिन आपको एक बात कभी बताई होगी मैंने कि कोई भी वेक्टर अगर ए है, कोई वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड ए है और अगर वो ओमेगा से घूम रहा है तो उसकी रेट ऑफ चेंज क्या होती है? A omega. This is the rate of change of any vector whose magnitude is a and it is rotating with omega. इसके ऊपर भी अपन बात कर सकते हैं, बट फिलहाल इस चीज को अपन ये मान रहे हैं कि हाँ ये बात let's, let's assume that this, this fact is understood by you that अगर कोई वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड ए है और वो ओमेगा से घूम रहा है तो उसका रेट ऑफ चेंज क्या होगा? A omega. Clearly जो मेरा एंगुलर मोमेंटम मैंने इसको प्रदान किया था वो आई ओमेगा है। अगर मैं आई ओमेगा को ओमेगा डैश से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास इस आई ओमेगा की रेट ऑफ चेंज आनी चाहिए और वो रेट ऑफ चेंज ही टॉर्क होता है, because angular momentum का रेट ऑफ चेंज ही तो टॉर्क है, and the torque which is acting on it is mg into L. तो if I am able to create this situation, in other words if I am able to create this omega dash, अगर मैं इसको अलाउ करता हूं कि तू भैया ओमेगा डैश से गोल गोल घूम लेना, तो मस्त बिल्कुल फ्रीडम के साथ आप उसको एक हाथ से घुमाइए आराम से, बहुत भली से 20 किलो का क्यों ना हो, एक 20 किलो के ऐसे हनुमान जी की गदा को ऐसे पकड़ना बहुत भारी होगा, लेकिन अगर आप उसको ऐसे हवा में रोटेट करना अलाउ कर दें ऐसे यूं घूमता हुआ, it is as किया तूने, है ना, तो उसको समझ में नहीं आएगा, लेकिन वो एक्सपर्ट होता है। आज हम में से कोई शायद उतना एक्सपर्ट ना हो एक लट्टू घुमाने में। तो सपोज ये एक टॉप है, <clears throat> अब देखना इस टॉप को तुमने ऐसे घुमाया है, ऐसे, मतलब इसका, इसका रोटेशन ऐसे है, ऐसे आपने टॉप घुमाया है, तो क्या आपको लगता है इसका एंगुलर मोमेंटम इस तरफ होगा, आई ओमेगा नॉट,
Yes sir.
है ना? तो अब मुझे ये सोच के बताओ कि इसको कैसे घूमना चाहिए। इसको, इसको कहते हैं, ज-, जो ये, जो ये इस वर्टिकल एक्सिस के अबाउट घूमता है ना ऐसे, इसको कहते हैं प्रिसिशन, प्रेसिशन। अ गायरोस्कोप प्रीसीड्स, तो in which orientation should it precede, अर्थात जो ओमेगा वर्टिकल एक्सिस के अबाउट, अबाउट पजेस करेगा वो ऊपर की तरफ होगी या नीचे की तरफ होगी, ये आपको सोच एंगल देगा आपको ये वाला एंगल अल्फा। तो इस, इस एंगुलर मोमेंटम का वर्टिकल कंपोनेंट तो देखिए चेंज हो नहीं रहा है, कौन सा कंपोनेंट चेंज हो रहा है? हॉरिजॉन्टल।
Horizontal.
तो आप लिखेंगे I omega sine alpha, this is the component which is rotating.
Horizontal.
और अगर ये स्ट्रक्चर ऐसे घूम रहा है, भीतर जा रहा है ओमेगा नॉट से, है ना, तो आप देखिए कि एंगुलर मोमेंटम का जो ये वाला कंपोनेंट है, ये वाला, ये वाला कंपोनेंट है, ये भीतर की तरफ मुड़ रहा होगा, तो मुझे भीतर की तरफ ही तो टॉर्क चाहिए, तो एमजी का टॉर्क भीतर की तरफ ही तो है। फिर दूसरा बात वो बताएगा कि यहाँ पे साहब इसका सेंटर ऑफ मास है, कौन का सेंटर ऑफ मास शायद मैंने तुमको निकलवाया था, कौन ले लेता हूँ,
Yes. हाँ। Yes sir.
तो three H by four cos alpha नहीं, three H by four sine alpha. अरे कट गया देखो, एक चीज में मुझे मल्टीप्लाई करनी बाकी है अभी। आप सोचिए कि कितनी इंक खर्च होती है इस सवाल को करने में, उतना ब्लू कलर हमारे इंक से वेस्ट नहीं होता जितना ग्रे कलर अपने खोपड़े के अंदर से यूटिलाइज होता है। तो if you know the concept then they are really powerful. Alright, ये, ये ओमेगा नॉट यहां से मैं हटा रहा हूं, ये, ये गलती से लिख दिया था, ठीक है।